तो दोस्तों स्वागत है हमारे और एक नए video में। तो दोस्तों आज हम देखेंगे Nike Dunk Low Veneer. तो ये जो Nike Dunk Low Veneer sneaker है, फर्स्ट टाइम release हुए थे 2001 में as a part of co dot J P ugly dunking pack का। तो अभी फिर से अप्रैल 11 2024 को ये sneaker री release होने वाले हैं। sneaker की जो प्राइस है वो 9 से दस हज़ार के बीच में होने वाली है। तो sneaker का जो इमेज है वो आपके सामने है और ये ऑफिशियल इमेज होने वाला है। तो टोटल आपको ये वाले sneaker के एक सात इमेजेस देखने को मिलेंगे। तो sneaker के अपर में आपको Veneer, deep purple, Ottoman green ऐसे तीन कलर देखने को मिलेंगे। जो अपर है वो पिग स्किन सोडे से बना हुआ अपर है। लेड भी आपको देखने को मिलेंगे ब्राउन, ग्रीन और पर्पल कलर में। पर्पल फ्लैट लेसेस आपको sneaker में देखने को मिलेंगे। sneaker की जो कॉलर है और जो टंग है वो मेश से बनी हुई है। लाइटर ग्रीन कलर में आपको सॉक्स लाइनिंग देखने को मिलेगी। जो जूने वाले मतलब 2001 वाले जो Nike Dunk Low Veneer है और जो 2024 वाले Nike Dunk Low Veneer है उसमें आपको एक थोड़ा सा डिफरेंस देखने को मिलेगा जो कि आपको टंग में देखने को मिलेगा। जो मॉडर्न वाले Nike Dunk Low Veneer है उसकी जो टंग है वो स्लाइटली मोर मॉडर्न है, जो कि मेश से बनी हुई टंग है, जो कि फीचर करती है लेस होल्ड, जो कि आपको मिडल में देखने को मिलेगा। तो नाइकी की ब्रांडिंग आपको पर्पल कलर में देखने को मिलेगी इंसोल के ऊपर। पर्पल एंड ग्रीन कलर में आपको नाइकी की ब्रांडिंग देखने को मिलेगी टंग के ऊपर। वाइट sneaker का मिडसोल होने वाला है और वायलेट रबर sneaker का आउटसोल होने वाला है। और नाइकी की ब्रांडिंग आपको पीछे हिल टैप के ऊपर भी दिखाई देगी स्टिच की हुई, वो भी आपको ग्रीन कलर में देखने को मिलेगी। तो sneaker जो है वो अप्रैल 11 को release होने वाले 2024 को। प्राइस जो है वो 9 से दस हज़ार के बीच में होने वाली है और नाइकी sneaker के वेबसाइट के ऊपर ये sneaker release होने वाले। तो दोस्तों आपको क्या लगता है ये Nike Dunk Low Veneer sneaker के बारे में, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। और आप ये sneaker बाय करोगे या नहीं ये भी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो video को लाइक करना और चैनल को SBSCRIBE करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट video में।